नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel AglaSem School में। मैं हूं साक्षी और इस वीडियो के द्वारा मैं आपको कक्षा सातवीं के हिंदी विषय के तेरहवें अध्याय का सारांश बताऊंगी और इसके साथ ही अध्याय के सभी प्रश्नों के उत्तर भी समझाऊंगी। इस कविता का नाम है एक तिनका, जिसे लिखा है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने। तो आइए अब शुरू करते हैं इस कविता का सारांश। इस कविता के माध्यम से कवि ने घमंड ना करने की सीख दी है। कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि छोटी से छोटी चीज़ भी बड़े से बड़े घमंड को तोड़कर रख देती है। इस कविता में कवि ऐसी ही एक घटना का जिक्र करता है। एक बार वह घमंड में भरा हुआ अपनी छत की मुंडेर पर खड़ा था, तभी अचानक कोई तिनका उसकी आंख में पड़ गया। इससे कवि बेचैन हो जाता है। उसकी आंख लाल हो गई और दुखने लगती है। लोग उसकी मदद के लिए आए और उसकी आंखों में पड़ा तिनका निकालने लगे। उस जरा से तिनके ने लेखक का सारा घमंड तोड़ दिया। किसी तरह जब तिनका उसकी आंख से निकला तो लेखक की अक्ल ने उन्हें ताना दिया कि वह किस बात पर इतनी अकड़ में था। उसकी अकड़ को ढीला करने के लिए तो एक ज़रा सा तिनका ही बहुत था। तो ये था इस कविता का सारांश। आइए अब बढ़ते हैं इसके प्रश्न उत्तर की ओर। नीचे दी गई कविता की पंक्तियों को सामान्य वाक्य में बदलिए, जैसे एक तिनका आंख में मेरी पड़ा, मेरी आंख में एक तिनका पड़ा। इसका पहला प्रश्न है, एक दिन जब था मुंडेरे पर खड़ा। इसका उत्तर है, एक दिन जब मुंडेर पर खड़ा था। लाल होकर आंख भी दुखने लगी, आंख भी लाल होकर दुखने लगी थी। ऐठ बेचारी दबे पाव भागी। इसका उत्तर है, बेचारी ऐठ दबे पाव भागी। जब किसी ढब से निकल तिनका गया। इसका उत्तर है, जब तिनका किसी ढब से निकल गया। आइए अब दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एक तिनका कविता में किस घटना की चर्चा की गई है जिससे घमंड नहीं करने का संदेश मिलता है? एक तिनका कविता में घमंड से भरे कवि के आंखों में पड़ा तिनका उसे बेचैन कर देता है। वह खुद को श्रेष्ठ समझता था, लेकिन तिनके के उसकी आंख में जाते ही लेखक दर्द के मारे रो पड़ा। तिनके के आंख से निकलने के बाद ही उसे आराम मिला। इस घटना ने लेखक का सारा घमंड चूर चूर कर दिया। उसकी आंखें खुल गई, उसे अपनी गलती का एहसास हुआ और उसका व्यवहार बदल गया। इस घटना के माध्यम से कवि ने संदेश दिया है कि हमें स्वयं पर कभी घमंड नहीं करना चाहिए। घमंड हमारे गुणों को समाप्त कर देता है और हमें जानवर बना देता है, इसलिए हमें अपने घमंड का त्याग करना चाहिए। आंखों में तिनका पड़ने के बाद घमंडी की क्या दशा हुई? इसका उत्तर है, आंख में तिनका पड़ते ही घमंडी की आंखें दर्द से लाल हो गई। उसने बहुत प्रयत्न किए, सब लोगों की मदद ली, किसी ने कपड़े की सहायता से उसे निकालने का प्रयत्न किया, परंतु सब बेकार ही सिद्ध हुआ। वह दर्द से कराह रहा था पर कुछ कर नहीं पा रहा था। इससे उसका घमंड दूर हो गया। घमंडी की आंख से तिनका निकालने के लिए उसके आसपास के लोगों ने क्या किया?
घमंडी की आंख से तिनका निकालने के लिए उसके आसपास के लोग कपड़े की नोक से तिनका निकालने का प्रयास करने लगे, लेकिन इसके बाद भी वे तिनका निकालने में सफल नहीं हो पाते हैं। इसका पांचवा प्रश्न है, एक तिनका कविता में घमंडी को उसकी समझ ने चेतावनी दी, ऐठता तू किस लिए इतना रहा, एक तिनका है बहुत तेरे लिए। इसी प्रकार की चेतावनी कबीर ने भी दी है, तिनका कभू न नींद ये पाँव तले जो होए, कभू उड़ी आखिन परे पीर घनेरी होए। इन दोनों में क्या समानता है और क्या अंतर है, लिखिए। इन दोनों में समानता व अंतर को समझने से पहले इसके आशय को जानना बहुत आवश्यक है। सर्वप्रथम हम उपाध्याय जी की पंक्तियों की ओर देखते हैं। इसमें वह कहते हैं, तो किसके कारण इतना अभिमानी हो गया था और तेरा वह अभिमान किस काम का था जो कि एक तिनके के कारण चूर चूर हो गया। अर्थात एक तिनका तेरा घमंड तोड़ सकता है। दूसरी तरफ कबीर जी कहते हैं, आप जब मार्ग पर चलते हैं आपके पैरों के नीचे ज़मीन पर पड़े तिनके की निंदा मत कीजिए, क्योंकि अगर कभी वह उड़कर आपकी आंख पर गिर गया तो बहुत ही भयानक दर्द का कारण बन सकता है। अर्थात अभिमान से ग्रसित व्यक्ति को चाहिए कि किसी को भी अपने से कमज़ोर व छोटा ना समझे, क्योंकि जब समय बदलता है तो एक तिनका भी बहुत भारी समस्या दे सकता है। इन पंक्तियों की समानता है कि उपाध्याय जी व कबीरदास जी ने घमंड ना करने की शिक्षा दी है तथा दोनों ने ही इस शिक्षा को देने के लिए तिनके का उदाहरण प्रस्तुत किया है। लेकिन इसका अंतर यह है कि दोनों ने कही तो एक ही बात है, परंतु उनकी कहानी के आशय में अंतर है। एक तरफ उपाध्याय जी ने जहां स्वयं को संबोधित किया है, उसके अनुसार एक समय में इतने अभिमानी थे कि, कि स्वयं के सामने किसी को कुछ नहीं समझते थे, पर एक तिनके के कारण उनका सारा अभिमान जाता रहा। तो दूसरी तरफ कबीरदास जी ने तिनके को संबोधित किया है, उसके अनुसार कभी भी दूसरे व्यक्ति को छोटा समझकर उसकी निंदा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि समय की स्थिति कैसी पड़े कि वह तिनका उसकी पीड़ा का कारण बन सकता है। तो दोस्तों, यह था पूरा पाठ और उसका प्रश्न उत्तर। इस वीडियो के माध्यम से आपको इस कविता को समझने में मदद मिली होगी। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। AglaSem School के माध्यम से हम कक्षा सात से लेकर कक्षा बारह तक के विषयों के अध्याय और उसके प्रश्न उत्तर आप तक लेकर आएंगे। इसके लिए बने रहिए हमारे साथ और यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।